Hello friends, welcome to my channel जिसका नाम है MotoCamGuy and let's talk about photography. दोस्तों, अपने पिछले वीडियो में हमने बात की कि कैमरा ऑब्स्कुरा प्रिंसिपल कैसे काम करता है और उस प्रिंसिपल को लेकर दुनिया का पहला कैमरा कैसे बनाया गया था। हमने देखा कि कैमरा ऑब्स्कुरा प्रिंसिपल में कैसे एक डार्क रूम को अगर एक तरफ से अगर एक छोटा सा होल हो तो दूसरी तरफ इमेज कैसी दिखाई देती है, ये हमने देखा। दोस्तों, इसी प्रिंसिपल का यूज़ करके दुनिया का पहला कैमरा कैसे बना ये भी हमने देखा और उस ज़माने में कैसे इमेजेस बनाया करते थे वो भी हमने देखा। तो चलो आज बात करते हैं कैमरा ऑब्स्कुरा से लेकर आज के कैमरे तक का फोटोग्राफी का जर्नी कैसे रहा उसके बारे में हम बात करते हैं। दोस्तों, जैसे कि हमने देखा कि पुराने कैमरा साइज में बहुत ही बड़े होते थे और उनके साथ फोटोग्राफी करना थोड़ा सा मुश्किल होता था। तो धीरे धीरे रिसर्च करने के बाद कैमराज का साइज़ छोटा होता गया और आज के कैमराज हम अपने जेब में लेकर घूमते हैं और हाथ में पकड़ के फोटोग्राफी करते हैं। पर एक ज़माने में ये सब पॉसिबल नहीं था। कैमराज के साइज़ के बड़े होने के कारण उनका वज़न भी बहुत भारी हो, होता था, तो उनको स्टैंड पे रख के फोटोग्राफी करना पड़ता था। चलिए देखते हैं पुराने कैमराज कैसे काम करते थे। तो दोस्तों, पुराने कैमराज बहुत ही सिंपल हुआ करते थे। कैमराज के आगे एक ढक्कन होता था जिसको डोर कहा जाता था। जब भी फोटो लेनी है वो डोर खोला जाता था और जितनी लाइट चाहिए उतनी लाइट आने के बाद उस डोर को बंद कर दिया जाता था और अंदर इमेज बन जाती थी। बाद में Film cameras बने। Film cameras में प्लास्टिक Film के रोल्स यूज़ हुआ करते थे। Film के ऊपर सिल्वर हैलाइड की कोटिंग होती थी जो कि फोटो सेंसिटिव मटेरियल था। तो लेंस के अंदर से लाइट अंदर जाती थी और Film के ऊपर वो लाइट पड़ती थी। उसके बाद वहाँ पर रिएक्शन होता था और वहाँ पर इमेज छप जाती थी। और आज के digital cameras में भी यही प्रिंसिपल अपनाया जाता है। आज के digital cameras में Film के बदले वहाँ पर एक डिजिटल सेंसर होता है जो कि फोटो सेंसिटिव होता है और एडिशनली digital cameras में एक इमेज प्रोसेसिंग इंजन यानी कि इमेज प्रोसेसर होता है जो सेंसर के ऊपर जो भी इमेज क्रिएट होती है उसको डिजिटल फॉर्मेट में प्रोसेस करता है और मेमोरी कार्ड में सेव कर देता है। तो दोस्तों, Film कैमरा का मैकेनिज्म समझने के लिए हमें इस डायग्राम को देखते हैं, जहाँ की आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड में कैमरा की बॉडी है और राइट साइड में कैमरा की लेंस है। और लेंस के अंदर से जो रेड कलर के दिख रहा है वो है लाइट पाथ, यानी कि जिस पाथ से लाइट ट्रैवल करता है वो पाथ दिखाया गया है। लेंस से कैमरा के अंदर लाइट जाती है और वहाँ पर एक मिरर होता है, जिस मिरर से वो रिफ्लेक्ट होके ऊपर जाती है। वहाँ पर एक पेंटाप्रिज्म होता है। पेंटाप्रिज्म यानी कि वहाँ पर मल्टीपल मिरर्स लगे होते हैं। उन मिरर्स पे लाइट गिरकर दो तीन जगह रिफ्लेक्ट होकर वो व्यू फाइंडर की तरफ जाती है और व्यू फाइंडर से हम कैमरा में अपनी आंख लगाकर देखते हैं तो आगे का जो भी सीन है वो हमें व्यू फाइंडर में दिखाई देता है। तो दोस्तों, जब लाइट कैमरा के अंदर लेंस से जाती है तो जब भी हम शटर रिलीज बटन प्रेस करते हैं ये मिरर जो है वो ऊपर लॉक हो जाता है और मिरर के पीछे जो शटर है वो शटर खुल जाता है। वो शटर खुलने के बाद वो लाइट Film के ऊपर गिर जाती है और Film लाइट से एक्सपोज हो जाती है। Film पर जब भी लाइट गिर जाती है तो उसका मतलब है कि Film लाइट को एक्सपोज हो गई। तो Film पर जितनी भी लाइट गिरती है उससे वहाँ पर इमेज क्रिएट हो जाती है और जो भी हमने कैमरा में सेटिंग किए है उस हिसाब से उतनी लाइट उस पर गिर जाती है। उसके बाद शटर बंद हो जाता है और एक इमेज छप जाती है। Film कैमरा का ये काम करने का मैकेनिज्म हमने देख लिया है। तो दोस्तों, Film कैमरा में जो Film यूज़ हुआ करती थी उस Film रोल में अप्रॉक्सीमेटली 36 फ़ोटोज़ आप क्लिक कर सकते थे और उसके बाद उस रोल को लैब में जाके डेवलप करना पड़ता था। तो चलिए, हमने देखा कि Film कैमरास कैसे काम करते थे। अब देखते हैं कि digital camera कैसे काम करता है। digital camera में भी सेम प्रिंसिपल यूज़ होता है। मेरे पास एक digital camera मैं आपको दिखा देता हूँ तो उससे समझाने में आसानी होगी। तो ये एक digital camera मेरे हाथ में है। तो इस लेंस से जब लाइट अंदर चली जाती है तो वहाँ पर एक डिजिटल सेंसर होता है। इस सेंसर पे लाइट गिरती है और वो लाइट को रिएक्ट करता है और इमेज वहाँ पर क्रिएट हो जाती है। उस इमेज को डिजिटल प्रोसेसर प्रोसेस करता है और डिजिटल फाइल में कन्वर्ट करता है और वहाँ से वो उसको मेमोरी कार्ड में सेव कर देता है। तो चलो मैं आपको बता देता हूँ कि आप जब भी ये शटर रिलीज बटन प्रेस करते हैं तो एग्जैक्टली क्या-क्या होता है। इस शटर रिलीज बटन को जब भी हम प्रेस करते हैं एक फ़ोटो क्लिक करने से पहले, तो जब हम इसको हाफ प्रेस करते हैं तब कैमरा सबसे पहले फोकस करता है और जब आप इसको फुल प्रेस करते हो तो उसके बाद क्या होता है, लेंस के अंदर से लाइट अंदर चली जाती है और वहाँ पर एक शटर होता है। वो शटर कैमरा में आपने जो भी सेटिंग दी है उतने टाइम के लिए खुला रहता है और उतने टाइम के लिए आपके कैमरा के सेंसर के ऊपर लाइट गिरती रहती है। जितना टाइम आपने कैमरा में सेट किया है उसके बाद वो शटर बंद हो जाता है और सेंसर के ऊपर लाइट गिरना बंद हो जाता है। तो जितनी भी लाइट उस टाइम में कैमरा के सेंसर के ऊपर गिरी है उस हिसाब से कैमरे में एक डिजिटल इमेज क्रिएट हो जाती है और उसके बाद आपकी इमेज बन जाती है। तो हमने आज बात की कैमरास के तीन डिफरेंट जनरेशन्स के बारे में। पहला जनरेशन जिसमें ओल्ड कैमरास थे, जिसमें सब कुछ मैनुअल था, आपको हाथ से कैमरे का आगे का डोर ओपन करना पड़ता था और फिर जाके अंदर लाइट चली जाती थी और ग्लास प्लेट पे इमेज छप जाती थी। ये रहा फर्स्ट जनरेशन, जिसमें उस कैमरा में हर एक इमेज के बाद आपको प्लेट चेंज करनी होती थी और आपको मल्टीपल प्लेट्स बाद में कैरी करके इमेजेस को डेवलप करना पड़ता था और आपका जो भी मीडियम है, मीडियम ऑफ प्रिंटिंग, उस पर आप प्रिंट कर सकते थे। उसके बाद सेकंड जनरेशन हमने देखा एनालॉग फोटोग्राफी, यानी कि Film फोटोग्राफी, Film कैमरास का जनरेशन, जिसमें कैमरा के अंदर प्लास्टिक की Film का रोल यूज़ हुआ करता था और उसमें 36 इमेजेस आप क्लिक कर सकते थे। उसमें सब कुछ मैनुअल नहीं था, उसमें थोड़ा सा ऑटोमेशन था, आप बटन दबा के पिक्चर क्लिक कर सकते थे। और इसके बाद आया थर्ड जनरेशन, जिसमें इसको डिजिटल जनरेशन कहा जाता है। इसमें आपको नंबर ऑफ पिक्चर्स का कोई लिमिटेशन नहीं है, आपका मेमोरी कार्ड जितना ज़्यादा स्टोरेज का है उतने ज़्यादा आप पिक्चर्स क्लिक कर सकते हो। पर हमें एक चीज़ कभी भी नहीं भूलनी चाहिए, कैमरा किसी भी जनरेशन का हो लेकिन उसमें प्रिंसिपल एक ही है जो कि है कैमरा ऑब्स्कुरा, यानी कि एक डार्क रूम जिसमें एक तरफ से होल है और एक तरफ वॉल है। तो सबसे पहली जनरेशन में वहाँ पर ग्लास प्लेट हुआ करती थी, सेकंड जनरेशन में Film हुआ करती थी और थर्ड जनरेशन में अभी अपना डिजिटल सेंसर है। जब भी हम बात करेंगे फोटोग्राफी के बारे में तो इसका मतलब है हम बात कर रहे हैं कैमरा ऑब्स्कुरा के बारे में। तो दोस्तों हमारे आने वाले वीडियो में हम बात करेंगे कि एक्सपोजर क्या होता है और वो कौन सी चीज़ है जो एक्सपोजर को कंट्रोल करती है। तो बने रहिए और सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को ताकि अब आप आने वाले हर वीडियो को देख पाएँ। और आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। तब तक के लिए थैंक यू.